नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की सिप्रालेक्स टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है सिप्रालेक्स टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और सिप्रालेक्स टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि सिप्रालेक्स टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Cipralix एक brand name है Cipralix tablet के अंदर salt composition acetalopram होता है Cipralix tablet 5 mg, 10 mg व 20 mg की strength में available है Cipralix tablet का उपयोग depression होने पर और anxiety यानी चिंता वतनाव को दूर करने के लिए Cipralix tablet का उपयोग किया जाता है डिप्रेशन होने पर उदास रहना, किसी काम में मन न लगना, अकेला महसूस करना, चिर्चिरापन होना, छोटी छोटी बातों पर भी गुस्सा आना, धीमी गती से सोचना, धीमी गती से बोलना या धीमी गती से शरीर की हरकते करना, शरीर में ठकान होना और उर्जा की कमी हो अपने जीवन को खत्म करने का विचार आना आदी लक्षन डिप्रेशन होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा जिन व्यक्तियों को नीन कमाती हैं। उन व्यक्तियों को भी डॉक्टर सिप्रालेक्स टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। इसके अलावा पैनिक डिसॉडर होने पर भी सिप्रालेक्स टैबलेट का उप्योग किया जाता है। पैनिक डिसॉडर होने पर व्यक्ति बहुत ज्यादा भेभीप और डरा हुआ रहता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि सिप्रालेक्स टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेल होता है। सिप्रालेक्स टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरुवात में सिप्रालेक्स 5 mg टैबलेट या सिप्रालेक्स 10 mg टैबलेट को दिन में एक बार और नाइट में सोते समय लेने की सला देते हैं। लेकिन बाद में जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर सिप्रालेक्स 20 mg टैबलेट को भी दिन में एक बार और नाइट में सोते समय लेने की सला दे सकते हैं। सिप्रालेक्स टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सिप्रालेक्स टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में सिप्रालेक्स टैबलेट की वज़़ से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में सिप्रालेक्स टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे उल्ती आने का मन होना, सिरदर्ध होना, मुँ में सूखापन होना, पसीना अधिक आना, नीन अधिक आना, चक्कर आना, धबराहट होना, बधजमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना और उबासी आना आदी साइड इफेक्स सिप्रालेक्स टैबलेट की वज़े से हो सकते हैं। कुछ व्यक्तियों में सिप्रालेक्स टैबलेट की वज़े से नींद ना आने की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा सिप्रालेक्स टैबलेट की वजह से यादाश्त कम्जोर होना, शरीर में थकान वर सुस्ती रहना, दस्त होना या कब्ज होने की समस्या हो सकती है। लंबे समय तक सिप्रालेक्स टैबलेट का सेवन करने की वज़ह से शरीर का वजन ज्यादा भी हो सकता है और शरीर का वजन कम भी हो सकता है। सिप्रालेक्स टैबलेट की वज़ा से सेक्स करने की इच्छा कम हो सकती है और पुरुषों में सेक्स के दौरान सीमन निकलने में देरी हो सकती है। अब हम डिसकस करेंगे कि सिप्रालेक्स टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। सिप्रालेक्स टैबलेट को लाइन्जोलिड अंटिबायोटिक खोन पतला करने वाली दवाइयां जैसे एस्पिरिन और डप्रेशन को ठीक करने के लिए उप्योग की जाने वाली कुछ केटेगरी की दवाओं के साथ सिप्रालेक्स टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं ह इसके अलावा दर्थ को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली नॉन स्टेरोडिल एंटी इंफलमेटरी दवाईयां जैसे एसिकलोफनेक, डाइकलोफनेक, आईबुप्रोफेन और निमसुलाइड आदी दवाओं के साथ भी सिप्रालेक्स टैबलेट को लेना रेक्मेंडे नहीं होता है, क्योंकि इन दवाओं के साथ सिप्रालेक्स टैबलेट को लेने से दवाईया आपस में एक दूसरे के साथ इंटराक्ट कर सकती है, जिसकी वज़े से serious side effects भी हो सकते हैं. सिप्रालेक्स टैबलेट के साथ आपको शराब का सेवर नहीं करना चाहिए और सिप्रालेक्स टैबलेट को लेने के बाद driving नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है क्योंकि सिप्रालेक्स टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नीन अधिक आ सकती है जिन व्यक्तियों को मिर्गी या दोरे आते हैं ऐसे व्यक्तियों को सिप्रालेक्स टैबलेट को बहुत ही सावधानी से वर डॉक्तर की देख रेक में ही दिया जाना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए सिप्रालेक्स टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को सिप्रालेक्स टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सिप्रालेक्स टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं